नमस्कार आप देख रहे हैं दाएंगल मैं हूँ आपके साथ दिपालिमात हूँ दरडालते इस वक्त की सिर्फ होगा दिली के शाधरा में बड़ा खाथसा एलपीजी गैट सिलेंडर में विस्पोर्ट होने से एक महीला समेच चाड़ लोगों की मौन राजसान के मुक्यमंत्री अशोक गहलोत का बड़ा फैसला अब सभी राज्य तर्मचारियों को देना होगा संपती कब्योरा सरजरी के बाद फिर फैल रहा ब्लैक फंगर्स, SMS मेडिकल कॉलेज के म्यूकोर माइकोसिस गोर्ड की स्टड़ी में लगा बता कोरोना संकट के बीच रसोई गैस बिगाड सकती है बजट एक जुलाई से घरेलू और वानिचिक गैस सिलेंडर के भड़ सकते हैं दा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज मंत्री परीशत की बैठक बुलाई है इसका आयोजन आज शाम पांच बजे ऑनलाइन ही किया जाएगा कोविड उन्निस महामारी की तीसरी लहर की आशंकाओ के बीच हो रही इस बैठक में देश में मौजुदा हालात पर चर्चा की संभावना है इसके अलावा मोदी कैबिनेट में नए चेहरों के शामिल होने को लेकर भी विचार विमर्ष की संभावना जताई जा रही है वर्च्वली आयोजित होने वाली इस बैठक में कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री शामिल होंगे गटना में चार लोगों की जल कर मौत हो गई जबकि एक व्यक्ती जुलस गया जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है जानकरी के अनुसार पूर्वी दिल्ली के शाहदरा इलाके में सिलेंडर ब्लास्ट हो गया जिससे आग लग गई आग में जुलसने से चार लोगों की मौत हो गई जबकि एक शक्स जुलस गया अगनी शमन विभाग के निदेशा कतुल गर्ग ने बताया कि गटना शादरा के फर्ष बाजार इलाके की है मौके पर पहुंची पोलिस ने शवों को अपने कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है महाराष्ट्र में महाविकास अगारी गटबंदन में तनाव के बीच मुक्यमंत्री उद्धव ठाकरे और NCP सुप्री मोशरत पवार की मुलाकात हुई सुत्रों ने संकेत दिया है कि अनील देश्मुक और महाराष्ट्र से जुड़े अन्यमुद्दो पर दोनों नेताओं के बीच चर्चा हुई सुत्रों का कहना है कि ग्रह मंत्री दिलिप वल्से पार्टी लोरादिते ठाकरे भी इस बैटक में मौजूद थे कांग्रेस के साथ खटास और शिवसिना के बीजेपी के साथ रिष्टों को सुधारने की कवायत के बीच पहली बार इन दोनों नेताओं की मुलाकात हुई है कोरोना वाइरस के खिलाफ टीका करण अभियान में सरकार ने एक एहम बदलाव किया है एक जुलाई से प्राइवेट अस्पताल अब सीधे वैक्सिन निर्माता से ठीके नहीं खरीच सकते हैं उन्हें अब कोविन पर वैक्सिन का ओडर देना होगा इतना ही नहीं केंडर सरकार ने वैक्सिन की मंत्री स्टॉक की लिमिट भी तैकरने का फैसला लिया है केंडर ने प्राइवेट अस्पताल को महीने में अधिक्तम कितनी डोस का स्टॉक रखना है इसे तैकरने के लिए एक फॉर्मूला भी तैयार कर लिया है प्रदेश को केंडर की ओर से समय पर वैक्सिन आपूर्टी नहीं होने पर मुख्यमंत्री अशोग गैलोत ने चिंता जताई है गैलोत ने कहा कि जब केंडर सरकार ने 18 वर्ष से अधिक आयू के लिए 21 जून से वैक्सिनेशन का एलान किया तब केंडर सरकार ने राज्यों को भरोसा दिया था कि वैक्सिन की कमी नहीं आने दी जाएगी जिसके कारण बार बार वैक्सिनेशन का काम रोकना पड़ रहा है इससे आमजन में आकरोश फैल रहे प्रदेश में अभी तक लगबग 2 करोड 44 लाख वैक्सिन लगाई जा चुके एवं प्रति दिन 15 लाख वैक्सिन लगाने की शमता है अगर केंद्र सरकार समय पर उचिक मात्रा में वैक्सिन उपलब्द करवाए तो थर्ड वेव का खत्रा समाप्थ हो सकता है राजस्तान की अशोग गैलोत सरकार ने बड़ा निर्णे लिया है अब राज्य के सभी करीब साड़े आठ लाख करमचारियों के लिए अचल समपती का विवरण देना अनिवारे कर दिया है इनमें टॉप ब्यूरोकेट्स से लेकर पियोन तक सभी शामिल होंगे पहले केवल राजपत्रित अधिकारियों के लिए ही प्रापर्टी डिक्लेरेशन अनिवारे था लेकिन अब ये सभी राज्य करमचारियों पर लागू होगा प्रदेश के करमचारियों को 31 अगस तक अनिवारे रूप से अपने अपनी समपती का विवरण देना होगा अचल समपती को विवरण नहीं देने पर कार्मिक का वार्शिक इंक्रिमेंट एवं प्रमोशन प्रभावित हो सकता है करमचारियों को 1 जनवरी 2021 की इस्तिती में अपनी अचल समपती का विवरण देना होगा सरजरी होने के बाद भी ब्लैक फंगस फिर से फैल रहा है राजस्तान के सबसे बड़े अस्पताल SMS मेडिकल कॉलेज के म्यूकोर माइकोसिस बोर्ड की स्टडी में ये पता चला है SMS अस्पताल में अब तक इस तरह के 27 केस आए है प्रॉपर मेडिसिन लही लगपाने से फंगस भी बढ़ सकता है SMS अस्पताल में अब तक 450 ब्लैक फंगस के मरीज पहुँचे है इनमें से 410 लोगों की सरजरी हो चुके ब्लैक फंगस के करी 25 लोगों में ये फंगस दिमाग तक पहुच गया जिससे उनकी मौत हो गई है फंगस की मुक्य दवा M4 टेरेसिन की बाजार में अभी कमी है इस कारण ये रोग फैल रहा है राजस्तान में 18 जून को प्रवेश करने वाले मानसून की सुस्ती ने आम जन और किसानों की चिंता भड़ा दी है एक तरफ सूरे के तीके तेवर से अधिकान शेहरों में तापमान 40 डिगरी के पार चला गया दूसरी तरफ उमस भरी गर्मी ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है वही किसान भी फसलों को लेकर चिंतित नजर आ रहे हैं मौसम विभाग की माने तो मानसून की सुस्ती से ये इंतजार और भी लंबा हो सकता है अभी परिस्तितिया मानसून के अनुकूल नहीं है स्काइमेट वैदर रिपोर्ट के अनुसार फिलाल पूरे उत्तर भारत में ब्रेक मानसून की स्तिति है कम से कम अगले एक सप्ता तक यही स्तिति रहने वाली है उम्मीद जताई जा रही है कि 6 जुलाई के बाद मानसून फिर सक्रिय हो सकता है आज सप्ता के तीसरे कारोबारे देन शेयर बाजार हरे निशान पर खुला बंबे स्टॉक एक्सचेंज का प्रमुक इंडेक्स से इन सेक्स 212.52 अंकों की तेजी के साथ निशानल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 61.90 अंकों की बड़त के साथ 15810.40 के स्टर पर खुला आज 1553 शेयरों में तेजी आई 554 शेयरों में गिरावट हुई और 64 शेयरों में कोई बदलाव नहीं हुआ पहले ही कोरोना ने लोगों की रसोई का बजट विगाड रखा है इसके अलावा पेट्रोल डीजल ने आग में घी का काम कर रखा है ऐसे में अब रसोई गैस आम आदमी का बजट विगाड सकता है गरेलू गैस सिलेंडर के दाम में 58 रुपे तक की व्रद्धी संबभ है य हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें